कॉंग्रेस नीता राहूल गांधी लंदन के कैम्बरिज यूनिवर्सिटी में आइडियाज फॉर इंडिया संभीलन में हिस्स लिया इस तोरान उन्होंने बीज़ेपी पचमकर हमला बोला राहूल गांधी ने कहा कि बीज़ेपी और संग तो भारत को एक भुगोल की तरह देखते हैं लेकिन कॉंग्रेस के लिए भारत लोगों से बनता है अलकि उन्होंने ये भी माना कि कॉंग्रेस अंदरू निकला, बगावत, दल बदल और चुनावों में हार से जूस रही है राहूल ने कहा कि इसके बाव जो उद्रूभी करण के कारण सत्ता में बनी हुई है भारत में आज अच्छे हालात नहीं है बीज़पी ने चारू तरफ केरुस्तिन छिड़क रखा है राहूल ने कहा कि भारत उन सस्थानों पर हमने देख रहा है चिन्होंने देश पर निर्मान किया इंडिया निर्मान किया तर्ही उन अरम उनी है बहम जर निसंग प्यș cute यूशन उन चेज शिडितों इंतिति ज्योंग घ्रिस है स्थिविग्र आशवर मैं निर्सेलों आफिष्ट्रियों और उस्यम्समाट अ पाप्न स noveफ there is an attack on the election system if you're a Dalit if you're an upper caste if you're a Sikh if you're a Hindu if you're a Muslim we believe that you should all have equal access we are not just fighting the BJP we are now fighting the institutional structure of the Indian state which has been captured by a organization BJP has a hundred percent control of media control of communication control of those cultures they have broad control of the institutional framework of the country India is not described